Good morning eighth class students. देखिए बेटा, आज हम आपका पाठ पढ़ेंगे, पाठ सात, क्या निराश हुआ जाए। इसके लेखक हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। कौन है इसके लेखक? हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। जैसा कि सभी चैप्टर से पहले हम लेखक परिचय पढ़ते हैं, उसकी इन्फॉर्मेशन लेते हैं, तो इनकी भी देखते हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म सन 1907 ईस्वी में कब हुआ? 1907 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के बलिया जिले के आरत दुबे का छपरा नामक गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम है अनमोल द्विवेदी। ये बड़े ही अध्ययनशील व्यक्ति थे। इनकी प्रारंभिक शिक्षा घर पर ही हुई। इन्होंने उच्च शिक्षा बनारस के प्रसिद्ध काशी हिंदू विश्वविद्यालय से प्राप्त की। तो प्रारंभिक शिक्षा घर पे की है और उच्च शिक्षा बनारस काशी हिंदू विश्वविद्यालय से की, जहाँ यहाँ इन्होंने ज्योतिषाचार्य की उपाधि प्राप्त की। 1950 में इन्हें हिंदू विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग के प्रोफेसर व अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया गया। कालांतर में उसी समय वे पंजाब विश्वविद्यालय चंडीगढ़ के हिंदी विभाग के प्रोफेसर व अध्यक्ष भी रहे। सन उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में भारत सरकार ने उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। कौन से पुरस्कार से नवाजा गया? पद्म भूषण से। और कब? उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। वे जीवन भर भारत सरकार की शैक्षिक व साहित्यिक सेवाओं में संलग्न रहे। सन उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में बहत्तर वर्ष की अवस्था में उनका स्वर्गवास हो गया। कब हुआ? उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में हुआ। और जब कितने आयु के थे ये? बहत्तर वर्ष के थे, तब इनका स्वर्गवास हो गया। इनकी रचनाएं देखो, अशोक के फूल, बाणभट्ट की आत्मकथा, अनामदास का पोथा, लालित्य मीमांसा, कुटज कल्पलता, हिंदी साहित्य की भूमिका, कालिदास की लालित्य योजना, चारु चंद्रलेख आदि इनकी रचनाएं हैं। ये हमारा क्या हुआ? लेखक परिचय है। कौन है लेखक? हजारी प्रसाद द्विवेदी। अब देखिए बेटा, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इस चैप्टर में हमें क्या बताया है। प्रस्तुत पाठ में क्या है पाठ का नाम? क्या निराश हुआ जाए। तो क्या निराश हुआ जाए पाठ में लेखक ने समाचार पत्रों में ठगी, डकैती, चोरी, तस्करी और भ्रष्टाचार के समाचारों से भरे रहने से जो निराशा का वातावरण बनता जा रहा है, अर्थात समाचारों में, पत्रों में सारी खबरें जो है ठगी की, डकैती की, चोरी की और तस्करी तथा भ्रष्टाचार की ही हैं, तो उनसे एक निराशा का वातावरण बनता जा रहा है। उस पर चिंता व्यक्त करते हुए द्विवेदी जी ने उस पर चिंता व्यक्त की है और कहा है कि इस आरोप प्रत्यारोप जो आपस में जो दोषारोपण हो रहा है, एक दूसरे आपस में दोष लगा रहे हैं, इस वातावरण में मानव मन को निराश होने की आवश्यकता नहीं है। अभी भी आशा की ज्योति न तो बुझी है और न ही भारतवर्ष को महान बनाने की संभावना क्षीण हुई अर्थात खत्म हुई है। तो इसमें लेखक ने हमें ये बातें बताई हैं पूरे चैप्टर में। अब हम पाठ को विस्तार से पढ़ते हैं। देखो, मेरा मन, लेखक कह रहा है, लेखक का मन जो है वो कभी कभी बैठ जाता है अर्थात घबरा जाता है। समाचार पत्रों में ठगी, डकैती, चोरी, तस्करी। तस्करी का अर्थ क्या होता है? चोरी से सीमा पार माल ले जाने की क्रिया। चोरी से जो चोर होते हैं वो तस्करी करते हैं, वो चोरी से सीमा के उस पार माल को ले जाते हैं, तो उसे क्या कहते हैं हम? तस्करी। और भ्रष्टाचार के समाचार भरे रहते हैं। आरोप प्रत्यारोप, आरोप का अर्थ होता है दोषारोपण और प्रत्यारोप का होता है किसी व्यक्ति द्वारा दोषी ठहराना, किसी व्यक्ति द्वारा दूसरे को दोषी ठहराना। तो का कुछ ऐसा वातावरण बन गया है कि लगता है देश में कोई ईमानदार आदमी ही नहीं रह गया। वो कह रहा है कि एक देश में ऐसा वातावरण बन गया है जैसे तो कोई ईमानदारी नाम की चीज़ ही नहीं बची है, ना कोई आदमी इस संसार में ईमानदार बचा है। किस वजह से? समाचार पत्रों में जो समाचार आ रहे हैं, ठगी, डकैती, चोरी, तस्करी, भ्रष्टाचार के, उनसे लेखक को लग रहा है जैसे कि देश में कोई ईमानदार आदमी ही नहीं रहा। हर व्यक्ति संदेह की दृष्टि से देखा जा रहा है। संदेह होता है एक शक की दृष्टि से देखा जा रहा है। जो जितने ही ऊंचे पद पर है उनमें उतने ही अधिक दोष दिखाए गए हैं। जो जितने अधिक ऊंचे पद पे उसमें उतने ही अधिक दोष हैं। बहुत बड़े आदमी ने मुझसे एक बार कहा, लेखक कह रहा है एक बहुत बड़े आदमी ने मेरे से कहा कि इस समय सुखी वही है जो कुछ नहीं करता। लेखक ने एक आदमी से कहा एक बार कि भाई आज के ज़माने में सुखी वही है जो कुछ नहीं करता, जो कुछ भी करेगा उसमें लोग दोष खोजने लगेंगे। ये बात सही भी है बेटा। आज हम लोग कुछ भी आगे, कोई भी इंसान हमारे समाज में, देश में जो आगे बढ़ता है उसमें लोग काफ़ी दोष खोजते हैं, उसकी त्रुटियां निकालते हैं, उसके सारे गुण भुला दिए जाएंगे और दोषों को बढ़ा चढ़ा कर दिखाया जाने लगेगा। किसी आदमी में अगर निन्यानवे गुण अच्छे हों और एक उसमें अवगुण हो तो आज की जनता, आज की पब्लिक जो है वो उस एक अवगुण को ज़्यादा पब्लिसिटी करती है, जबकि उस निन्यानवे गुण को नहीं करती। ये हमारे समाज और देश की अवधारणाएं बन गई हैं। दोष किसमें है और किसमें नहीं, ये उनको भी नहीं पता।
जहाँ आम आदमी को नहीं पता होता है कि दोष किसमें है। यही कारण है कि हर आदमी दोषी अधिक दिख रहा है। लोगों की जो साइकोलॉजी है, एक मेंटलिटी ऐसी बन गई है जिससे हर आदमी उन्हें दोषी ही दिखता है। गुणी कम या बिल्कुल ही नहीं, गुण तो किसी में दिखते ही नहीं है और दिखते हैं तो वो भी बिल्कुल भी ना मात्र के ही। अगर स्थिति अगर ऐसी है तो निश्चय ही चिंता का विषय है। लेखक कह रहा है अगर देश में ऐसी स्थिति बन गई है तो ये एक चिंता का विषय है। क्या यही भारतवर्ष है जिसका सपना तिलक और गांधी ने देखा था? जब हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने इतने दुख दर्द झेलकर हमारे देश को एक सुंदर सपना संजोया था, तो क्या कह रहा है तिलक और गांधी ने जो भारत का सपना देखा था वो यही है। रविंद्रनाथ ठाकुर और मोहन मदन मोहन मालवीय का महान संस्कृति सभ्य भारतवर्ष किस अतीत के गहर गहराई में डूब गया। वो कह रहा है किस कहर में डूब गया जो उन्होंने सपने में देखा था। कहर का अर्थ होता है यहाँ गहरा एवं अंधेरा स्थान। तो कह रहा है कहाँ गया? आर्य और द्रविड़, द्रविड़ हिंदू और मुसलमान, यूरोपीय और भारतीय आदर्शों की मिलन भूमि, मानव महासमुद्र क्या सूख ही गया? वो कह रहे हैं लेखक कि जो आर्य और द्रविड़ थे, आर्य समाज था, आर्य लोग थे हमारे, हिंदू और मुसलमान थे देश में, यूरोपीय और भारतीय जो आदर्श थे उनके, उनका मिलन भूमि थी ये भारत। मानव महासमुद्र जिसमें कि बहुत सारी जातियाँ हमारे देश पे आक्रमण करता आए, आक्रमण किया, लूट खसोट की और वो गए। लेकिन ये हमारे मानव का महासमुद्र हमारे भारत के बारे में बताया गया है, क्या वो सूख ही गया? मेरा मन कहता है ऐसा हो नहीं सकता। लेखक कह रहा है कि मेरा मन कह रहा है ऐसा नहीं हो सकता। अभी भी कुछ आदर्श, बहुत सारे आदर्श हमारे देश के लोगों में विद्यमान हैं। हमारे महान मनीषियों, मनीषी क्या होता है? मनीषियों जो ज्ञानवान व्यक्ति होता है, ज्ञानी व्यक्ति, तो महान ज्ञानी व्यक्तियों के सपनों का भारत है और रहेगा। कह रहा है ये हमारे भारत के जो महान व्यक्ति हैं उनका सपना रहा है और आगे भी रहेगा। यह सही है कि इन दिनों कुछ ऐसा माहौल है कि ईमानदारी से मेहनत करके जीविका चलाने वाले निरीह और भोले भाले श्रमजीवी पिस रहे हैं। जीविका का अर्थ क्या होता है बेटा यहाँ? रोजी रोटी का साधन। जीविका रोजी रोटी का साधन होता है। और निरीह इच्छा एवं तृष्ण लोग अर्थात भोले भाले गरीब लोग होते हैं। श्रमजीवी, श्रमजीवी होता है काम करके जीवन बिताने वाले, अपना श्रम करके जीवन बिताने वाले। और फरेब, फरेब किसे कहते हैं? झूठ बोलना, धोखा देना, ऐसे लोग।
रोज फल फूल रहे हैं, उन्नति कर रहे हैं, फल फूल रहे हैं, उन्नति कर रहे हैं। तो देखिए, लेखक कह रहा है कि कुछ ऐसा माहौल बन गया है जिससे ईमानदारी से मेहनत करके जो जीविका, जो अपने कमाने का परिवार, कमाने का जो संसाधनों से लोग काम कर रहे हैं, भोले भाले लोग, श्रमजीवी जो अपने परिश्रम से कर रहे हैं, वो भी इसमें पिस रहे हैं। अर्थात उनमें, उनको भी लोग उसी नज़रिए से देखते हैं और झूठ तथा फरेब का रोज़गार करने वाले फल फूल रहे हैं और जो झूठ बोल रहे हैं, फरेब कर रहे हैं, लोगों को छल रहे हैं, वो आगे बढ़ रहे हैं और जो मेहनत से कमा रहे हैं, वो समाज में पीछे होते जा रहे हैं। ईमानदारी को मूर्खता का पर्याय समझा जाने लगा है। पर्याय क्या होता है? समान अर्थ। पर्यायवाची आप लोग पढ़ते हैं ना, समान अर्थ। तो कह रहे ईमानदारी को भी मूर्खता के समान ही समझा जाने लगा है। सच्चाई केवल भीरू और बेबस लोगों के हिस्से पड़ी है। इसमें कह रहा है कि जो बेबस लोग हैं, बेबस असहाय, बेबस क्या होता है? असहाय लोग होते हैं। तो जो असहाय लोग हैं लोग हैं, उनके ही हिस्से में बे दुखी और अनिडरता भरी पड़ी है, उनके ही हिस्से में आई है। ऐसी स्थिति में जीवन के महान मूल्यों के बारे में लोगों की आस्था ही हिलने लगी है। कह रहा है कि जो लोगों की आस्था थी, विश्वास, आस्था क्या होता है? विश्वास, लोगों का विश्वास ही अभी इस आस्था को लेकर जो मूल्य हैं उनको डगमगाने लगा है। तो बेटा आज ये अपना इतना चैप्टर पढ़ पढ़ाया हमने, इसके शब्दार्थ आप लोगों को करने हैं और चैप्टर को रीड साथ साथ करते रहो। धन्यवाद।